कांग्रेस नेता और Thiruvananthapuram से सांसद शशि थरूर अक्सर भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर रहते हैं। थरूर सदन में भी भारतीय जनता पार्टी को उनके फैसलों और कामों के लिए खरी-खरी सुनाने से कभी नहीं चूकते। कई मौकों पर कांग्रेस नेता शशि थरूर ने देश के प्रधानमंत्री narendra modi पर भी हमला किया है, लेकिन अब लगता है कि शशि थरूर की नाराजगी पीएम मोदी को लेकर कम हो गई है, क्योंकि अचानक से shashi tharoor पीएम मोदी की तारीफ करने लगे हैं। ये बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कांग्रेस नेता शशि थरूर ने प्रधानमंत्री narendra modi की एक सौगात को लेकर खुशी जताई और तारीफ भी की है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर कौन सी है वो सौगात जिसे जानने के बाद कांग्रेस नेता शशि थरूर पीएम मोदी की तारीफों में कसीदे पढ़ रहे हैं। बता दें, भारत में ट्रेन नेटवर्क तेजी से बढ़ रहा है। बीते कुछ सालों में देश में वंदे भारत ट्रेनों की संख्या को भी लगातार बढ़ाया जा रहा है। पहली बार वंदे भारत ट्रेन दिल्ली से वाराणसी के बीच साल 2019 में चली थी, जिसके बाद से अब तक देश में कुल 15 वंदे भारत ट्रेन चल रही है। केरल में भी अब पहली वंदे भारत ट्रेन दौड़ती हुई नजर आएगी। इसी अप्रैल महीने के आखिरी में देश के प्रधानमंत्री narendra modi केरल में वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। ये ट्रेन Thiruvananthapuram से कासरगोड तक चलेगी। केरल को मिलने जा रही इस पहली वंदे भारत ट्रेन की सौगात को लेकर शशि थरूर बहुत ही खुश हैं। शशि थरूर ने अपने पिछले साल फरवरी में किए गए ट्वीट को शेयर करते हुए लिखा, मैं काफी खुश हूं कि 14 महीने पहले जो मैंने सुझाव दिया था, रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw वैसे ही कर रहे हैं। प्रधानमंत्री narendra modi 25 तारीख को Thiruvananthapuram से पहली ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे, जिसे लेकर मैं काफी एक्साइटेड हूं। आगे शशि थरूर ने अपने ट्वीट में लिखा कि राजनीति को हमेशा विकास से परे रखना चाहिए। जानकारी के लिए बता दें कि केरल में जो वंदे भारत ट्रेन शुरू होने वाली है, उसके रूट की जानकारी भी सामने आ चुकी है। ये ट्रेन Thiruvananthapuram से कासरगोड के बीच संचालित होगी। इस दौरान train Kollam, Kottayam, Ernakulam town, Thrissur, Tirur, Kozhikode station पर रुकेगी।
VK News, राष्ट्र के नाम।